हेलो एवरीवन, डिस्कस करेंगे हम अपने आज के टॉपिक को, जिसके अंदर हम मीनिंग ऑफ इमोशंस, इमोशन की बात करेंगे, characteristics of emotion, types of emotion और फैक्टर अफेक्टिंग इमोशंस। जितना कवर कर पाएंगे इस वीडियो में उतना कवर करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में डील करेंगे। ये टॉपिक है आपका, ये b.ed फर्स्ट ईयर की बुक है उसका है, और बुक का नाम है चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप, जिसको लिखा है डॉक्टर एस सी ओबेरॉय जी ने। ठीक है, ये क्लास नंबर, अ, आपकी 6 है। क्वेश्चन बनता है जैसे कि what do you mean by emotion and what are the characteristics of emotion, various types बताइए, मतलब कि संवेग क्या होते हैं। हिंदी में अगर मैं बात करूँ तो संवेग क्या होते हैं, संवेगों की विशेषताएं क्या होती हैं, संवेगों के प्रकार और कारण जो कि संवेगों को प्रभावित करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं, पहले इमोशंस की बात करते हैं, संवेगों की बात करते हैं। कभी आप हंसते हैं, कभी आप रोते हैं, कभी आपको दिक्कत होती है, कभी आपका रोने का, तो ये सब क्या है, ये सब आपका इमोशन है। ठीक है, human, uh, human behaviour is built up by three aspect, cognitive, affective and psychomotor, या फिर क्रिएटिव एस्पेक्ट बोला जाता है। तीन एस्पेक्ट पे ये काम करता है। अब balance development in this aspect is crucial for development. किसी भी इंसान का कॉग्निटिव मतलब बौद्धिक एस्पेक्ट जो है, अफेक्टिव है और क्रिएटिव, ये सभी एस्पेक्ट का आपस में संतुलन होना एक बहुत ज़रूरी बात होती है किसी भी बच्चे के डेवलपमेंट के लिए। वुडवर्थ बोलते हैं इमोशन क्या है, emotion a moved और stirred up state of an organism, कि एक मूव्ड है ऑर्गेनिज्म का इमोशन। मैकडूगल कहते हैं emotion is a core of instinct, मतलब कि जो संवेग हैं वो हृदय है किसका, इंस्टिंक्ट का। इंस्टिंक्ट मतलब जो इंसान की बेसिक इंस्टिंक्ट होती है, हंसना, रोना, सोना, ये सब, तो ये सब इमोशन के अंदर आ जाते हैं। को तीन मेन उसमें बांटा गया है स्टेट्स में। Emotion viewed as experience, this form of emotion is expressed in poetry. Viewed कौन से होते हैं, जो कि पोयम में, जो कि कविता में एक्सप्रेस किए जाते हैं। दूसरा तरह का इमोशन है emotion viewed as a change. When emotions are experience, जब इमोशन को एक्सपीरियंस किया जाता है, जैसे कि ब्लड प्रेशर वो भी एक इमोशन है, ब्रीथिंग रेट वो भी एक इमोशन है, रेट ऑफ हार्ट बीट वो भी एक इमोशन है। तो इसको क्या बोला जाता है, इमोशन व्यूड एज चेंज। ठीक है, और थर्ड पॉइंट क्या है इसके अंदर, इमोशन व्यूड एज बिहेवियर। इसके अंदर क्या जाता है, इमोशन को देखना व्यवहार की तरह, इसको हिंदी में क्या बोलेंगे, इमोशन को, संवेगों को व्यवहार की दृष्टि से देखना।
Every emotion shows a change, many behaviour और emotions are based on universal pattern. ठीक है, सभी लोगों के कुछ इमोशंस होते हैं, जैसे कि स्माइलिंग मुस्कुराना, लाफिंग हंसना, क्राइंग चिल्लाना और लव प्यार करना। हेट भी होता है, हेट भी एक इमोशन है बट नेगेटिव इमोशन है। जेलसी भी इमोशन है बट नेगेटिव इमोशन है। ठीक है, अब बात आती है Characteristics ऑफ इमोशन, मतलब कि संवेगों की विशेषताएं। संवेगों की विशेषताएं कौन-कौन सी विशेषताएं होती हैं? Emotions are and feelings. Emotions and feelings की क्या बात होती है, जैसे कि मोटिवेट टू पर्सन। इमोशन, अ, क्या होते हैं? इमोशन और फीलिंग दोनों एक दूसरे से रिलेटेड होते हैं। अगर हमें अच्छा लगता है, ठीक है, फीलिंग मतलब क्या होता है? अनुभूति। अगर हमें कोई चीज़ अच्छी लगती है तो हम मुस्कुराते हैं, हमें दर्द होता है तो हम रोते हैं। तो इसीलिए बोला गया है कि जो संवेग है वो अनुभूति है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है इसका? इमोशंस एंड इंस्टिंक्ट। ठीक है, संवेग और इंस्टिंक्ट को भी हिंदी में एग्जैक्ट इसका वर्ड देख लेना। इंस्टिंक्ट होती है जो हमें you know basic, जो बहुत ज़रूरी होती है, जैसे कि बच्चा पैदा होते ही रोता है, वो उसकी क्या है, एक बेसिक इंस्टिंक्ट है। आप एग्जाम्पल से समझ पाएंगे, हंसना, रोना, ये सब। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है swing of emotion. Swing of emotion क्या होता है? संवेगों का बदलना जल्दी जल्दी, है ना। One type of emotion give birth to many emotions like anger against teacher, for gives less marks, fear of father etcetera. अब जैसे एक ही इमोशन बहुत सारे इमोशनों को पैदा करता है। किसी बच्चे के नंबर कम आए, अब उसको उसका दूसरा इमोशन का क्या है, अब उसको डर लग रहा है, फियर, क्यों? क्योंकि वो घर पे जाएगा तो अपने मम्मी पापा से डांट खाएगा। तो इस तरीके से। नेक्स्ट पॉइंट है emotion and stimuli. Emotion and stimuli का क्या मतलब होता है? Different stimuli create different emotions and one stimuli create different emotion like horri-, horrifying voice face करना। अलग-अलग तरह के इमोशन होते हैं जिन पे इंसान अलग-अलग रिएक्ट करता है। फिफ्थ नंबर है वाइड रेंज। इस, इसकी बहुत सारी रेंज होती हैं, जैसे कि कोई हंसना, रोना, गाना, ये सब किस में आ जाता है? इमोशन में आ जाता है। गाना नहीं आएगा, हंसना, रोना, अ, स्माइल करना, क्राइंग करना, जेलेसी करना। इमोशन एंड बॉडी चेंज, संवेग और शारीरिक बदलाव, इसको क्या बोलेंगे? संवेग और शारीरिक बदलाव। इसके अंदर क्या चीज़ें आ जाती हैं? एक्सटर्नल और इंटरनल दोनों होती हैं, जैसे कि हार्ट बीट, दिल की धड़कन का होना, पल्स रेट, जो आपकी नर्व्स है उनका होना, ब्लड प्रेशर, जो रक्त का संचार है उनका होना, ये सब चेंज होते रहते हैं। इंक्लूड टीयर्स, आंसुओं का निकलना, कांपना, ये सब भी क्या है? इमोशन चेंज, संवेगों की वजह से बॉडी जो है हमारी बदलती है। जैसे कि आपको ठंड लगती है तो आप शिवर करते हैं, है ना, कांपते हैं, तो ये सब इसके अंदर आएगा। सेवेंथ नंबर पे है इमोशंस एंड Conative urge, emotion and conative urge में क्या आ जाएगा? Emotions arise very suddenly, slowly slowly settle to down, anger, fear and happiness. बहुत अचानक से आ जाते हैं, सडनली आ जाते हैं, लेकिन उनको शांत होने में टाइम लगता है। जैसे कि आप क्लास में फर्स्ट आ गए तो एकदम से खुश हो गए, राइट? ऐसा नहीं है कि आपको खुश होने में एक घंटा लगेगा, दो घंटा लगेगा, लेकिन वो खुशी जाने में टाइम लगती है। आप कोई बैड न्यूज़ सुनते हैं, आप रोने लग जाते हैं, वो एक सडन इमोशन है, लेकिन ऐसा तो नहीं है कि आप रो रहे हैं और एक सेकंड में बंद हो जाएंगे, नहीं, वो इमोशन ख़त्म होने में थोड़ा टाइम लगता है। अब डिपेंड करता है वो बात कैसी थी कि एक दिन लगेगा, दो दिन लगेगा, एक घंटा लगेगा या दो घंटा लगेगा। तो इस पॉइंट में यही समझाने की कोशिश की गई है। नेक्स्ट पॉइंट है सडन अराउजल ऑफ इमोशन। ये, ये हमने डिस्कस कर लिया है। बहुत अचानक से होते हैं और उनको सेटल डाउन होने में टाइम लगता है। Emotion and intelligence, imagination and thinking. Emotions तब संवेग और बौद्धिकता, और इमेजिनेशन को क्या बोलते हैं? इमेजिन करना और सोचना। ये सब आपस में एक दूसरे से क्या होता है? इंटर रिलेटेड होते हैं। Imagination and thinking, during the time mind reasoning power stop working. अगर कोई इमेजिनेशन कर रहा है, कुछ सोच रहा है, है ना, राजा रानी की कहानियाँ सोच रहा है, इसका मतलब क्या है कि जो उसकी थिंकिंग है वो नहीं हो रही है। और कोई इमोशन में है तो इसका मतलब उसका इंटेलिजेंस लेवल अभी काम नहीं करेगा। इसलिए बोलते हैं कि कोई भी डिसीजन जो है वो इमोशनल होकर नहीं लेना, मतलब कि भावुक होकर नहीं लेना है। एक्सटर्नल एंड इंटरनल कॉज, इसके अंदर चीज़ें आ जाती हैं। फियर ड्यू टू लाइटनिंग है ना, एक, एक तो एक्सटर्नल और इंटरनल दो तरह के होते हैं। एक्सटर्नल जैसे कि किसी को लाइटिंग से डर लगता है, बिजली की गड़गड़ाहट से डर लगता है, अर्थक्वेक से डर लगता है, ये सब हो गया। अब इंटरनल क्या, फेल होने से डर लगता है, मैंने कुछ तोड़ दिया उससे डर लग रहा है, तो ये सब चीज़ें इसके अंदर आती है। टाइप्स ऑफ इमोशंस की बात करेंगे, पॉजिटिव इमोशन, पॉजिटिव इमोशन में कौन-कौन से इमोशन आते हैं? इंटरटेनमेंट, क्रिएटिविटी, लव, स्माइल, ये सब होते हैं। नेगेटिव इमोशन में कौन-कौन से आते हैं? नेगेटिव इमोशन में आएंगे जो आपको नहीं करने चाहिए, सर्कमस्टांसेस की वजह से आपको करना पड़ता है, जैसे किसी के साथ जेलसी करना है ना, हेट करना, ये सब बैड इमोशंस होते हैं। प्राइमरी इमोशन, नेक्स्ट पॉइंट क्या है? प्राइमरी इमोशन। प्राइमरी इमोशंस क्या होते हैं? जो बच्चा जन्म लेते ही अपने इमोशंस शो करता है, जो कि आपका क्या होता है, स्माइल और क्राइंग जो है वो आपका क्या होता है, प्राइमरी इमोशन होता है। फोर्थ नंबर पे देखिए, emotion pertaining to self appraisal. One individual finishes his work and achieve the aim. जब कोई भी इंसान अपना एम अचीव कर लेता है तो उस वक्त जो उसके इमोशंस होते हैं वो सेटिस्फाई हो जाता है, तो इसको क्या बोलते हैं, सेल्फ अप्रेजल। ऐसा संवेग जो आत्मसंतुष्टि प्रदान करता है। जैसे कि एक दिन में आपने सोचा था कि एक चैप्टर को कंप्लीट करोगे या एक वीडियो को कवर करके उसके नोट्स बनाओगे, आप उतना कर लेते हैं तो आपको अपने ऊपर क्या होता है, प्रशंसा करने का मन करता है, तो उस इमोशन को क्या बोलते हैं, सेल्फ अप्रेजल इमोशन।
फाइव पॉइंट पे है आपका इमोशन पर्टेनिंग अदर पर्सन, वो संवेग जो दूसरों से हमें मिलते हैं, जैसे कि बहुत सारे इमोशंस होते हैं। These emotion are intense like parents love for child. मतलब अगर आपके पेरेंट्स दुखी हैं तो आप दुखी हो जाते हैं, अगर आपके भाई बहन को चोट लगी है तो आप उस वक्त खुश तो होगे नहीं ना, आप गाने चला के डांस करोगे, राइट। तो जब हमें अपने लव वंस के इमोशंस को देखकर हमारे इमोशंस बदलते हैं, उनको खुश देखकर खुश हो जाते हैं और उनको दुखी देखकर, परेशान देखकर परेशान हो जाते हैं, तो इस संवेग को क्या बोलते हैं? ऐसा संवेग जो दूसरों के संवेगों से प्रभावित होता है। ठीक है, अब कुछ इसके फैक्टर्स की बात करेंगे कि कौन-कौन से कारक हैं जो संवेगों को प्रभावित करते हैं, कौन से ऐसे कारक हैं जो संवेगों को प्रभावित करते हैं। तो स्कूल का वातावरण, अगर स्कूल का वातावरण अच्छा होगा तो इमोशन भी अच्छे और बुरे होंगे। दूसरा है फैमिली एंड नेबरहुड, मतलब परिवार और आस पड़ोस। तीसरा है हेल्थ एंड फिजिकल डेवलपमेंट, शरीर और शारीरिक विकास। अब किसी की बॉडी बहुत प्रॉपर तरीके से डेवलप है तो उसकी जितने भी डेवलपमेंट हैं, चाहे वो मेंटल है, चाहे वो सोशल है, इमोशनल है, मतलब कि संवेगात्मक विकास है, वो भी प्रॉपर तरीके से होंगे। इंटेलेक्चुअल एफिशिएंसी, इंटेलेक्चुअल एफिशिएंसी का मतलब है an unhappy person can not take interest in any work. अगर कोई इंसान है जो खुश नहीं है, इमोशन कैसे रोल प्ले करेंगे? सपोज़ करो मैं खुश नहीं हूँ तो मेरा मन नहीं करेगा कि मैं पढ़ाऊँ बैठ के, मैं आप लोगों के लिए वीडियो बनाऊँ। लेकिन अगर मैं खुश हूँ, मेरे इमोशन जो डेवलपमेंट है वो प्रॉपर है, मेरे संवेग ठीक है, सकारात्मक है, तो मैं आपके लिए काम करूँगी या अपना का कोई काम करूँगी। नेक्स्ट पॉइंट है एज, एज भी अफेक्ट करती है। सोशल डेवलपमेंट, नेक्स्ट पॉइंट है सामाजिक विकास भी इसको प्रभावित करता है। सेवेंथ पॉइंट है इसका एटीट्यूड ऑफ पेरेंट्स। अब देखिए जहाँ पे समझाने की ज़रूरत है वहाँ पे मैं आपको समझाती हूँ, जो बहुत सिंपल पॉइंट्स है उसमें समझाने की ज़रूरत है ही नहीं। पेरेंट्स एटीट्यूड, जो माता पिता हैं उनका जो बर्ताव है वो भी संवेगों को प्रभावित करता है। जैसे कि अगर कोई माता पिता बच्चे को इग्नोर करते हैं, उनके साथ खेलते नहीं, उनको अटेंशन नहीं देते हैं, तो जो बच्चा है उसको केयर नहीं मिल पाती है और जो उसके संवेग हैं वो भी प्रभावित होते हैं। अब इंग्लिश वालों के लिए भी कि जब उनके पेरेंट्स उनकी केयर नहीं करेंगे then definitely the child child's behaviour is also affects. Next point है फटीग, थकावट। हिंदी में क्या बोलते हैं? थकावट। Like other factors, fatigues are important emotion. For example, expectation level, social position of child, work over work etcetera. तो ये सभी इसके रीज़न हैं। नाइन्थ पॉइंट है बिहेवियरल प्रॉब्लम, मतलब कि व्यवहार की वजह से जो परेशानियां आती हैं उनको बोला जाता है। Sometimes teenage fails to get profession of their choice and remain unhappy. कभी-कभी बच्चों को उनके पसंद से कोर्स नहीं मिलता है, जैसे कि, अ, कोई इंग्लिश ऑनर्स करना चाहता है लेकिन उसको नहीं मिल रहा है, कोई मैथमेटिक्स से करना चाहता है उसको नहीं मिल रहा है वो सब्जेक्ट, तो भी बच्चा जो है वो अनहैप्पी हो जाता है।
At time there is a tension between child and his parents over choice of profession. तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे टेंशन बिल्डअप होती है, जो बच्चा है वो सैड रहता है, तो सैड भी क्या है, एक इमोशन है। तो ये सब चीज़ें हैं जो बच्चे के संवेगात्मक विकास को प्रभावित करती हैं। तो ये जो है ये क्लास नंबर सिक्स है हमारा, जिसमें हमने संवेग क्या होते हैं, संवेगों की Characteristics मतलब विशेषताएं क्या होती हैं, कौन-कौन से प्रकार हैं और कौन-कौन से इसके फैक्टर्स हैं, मतलब कौन-कौन से इसके कारक हैं। इंग्लिश में सारी चीज़ें पॉइंट्स लिखी हुई हैं, इंग्लिश स्टूडेंट को बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ये टॉपिक अभी हमारा कवर नहीं हुआ, ये टॉपिक हमारा नेक्स्ट फर्दर वीडियो में भी चलेगा, जिसमें हम इमोशनल डेवलपमेंट को डिस्कस करेंगे एडोलेसेंस में, क्योंकि एडोलेसेंस भी एक इंपॉर्टेंट है, या फिर बोले तो इसमें भी हम डिस्कस कर सकते हैं, लेकिन दो टॉपिक रहते हैं हमारे। उसके बाद रोल ऑफ टीचर भी है इमोशनल डेवलपमेंट में, जो कि हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thank you so much, stay connected.